Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने certificate physical and human geography GC leong के कोर्स को आगे बढ़ाएंगे। चैप्टर 9 हम लोग आज स्टार्ट करने वाले हैं और इस पार्ट 1 जो है बुक का, जो physical geography का जो पार्ट 1 है, यानी कि जिसमें 12 चैप्टर्स हैं, उसका हमारा दो तिहाई कोर्स यानी कि टू थर्ड जो है वो 8 चैप्टर तक कंप्लीट हो चुका है। पिछले पार्ट में हम लोगों ने जो हमारा चैप्टर 8 था उसमें हम लोगों ने बात की थी about your limestone and chalk landforms, या फिर हम कह सकते हैं कास्ट टोपोग्राफी के बारे में, ठीक है। तो आज हम लोग जो है चैप्टर 9 को स्टार्ट करेंगे। Lakes को लेकर ये चैप्टर है, काफी आसान चैप्टर रहने वाला है। मोस्ट प्रोबेबली इसको हम लोग 2 या 3 पार्ट में कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो आज इसका पार्ट 1 रहेगा। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, प्लीज ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फायदा है वो सभी लोगों को मिल सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, अगर उनको भी कंटेंट पसंद आ रहा है, हेल्पफुल लग रहा है, तो उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी तरफ से जो भी वीडियो पोस्ट हो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, चलते हैं अपनी बुक की तरफ। देखिए Lakes का ये चैप्टर है, चैप्टर नंबर 9। मैं पहले ही बता रहा हूं काफी आसान चैप्टर है, क्योंकि इसमें जो ऑलमोस्ट सारी की सारी चीजें हैं, ठीक है, मतलब मैं कहूंगा कि 70 टू 80% चीजें ऐसी हैं इस चैप्टर में जो हम पहले से जानते हैं, हम पिछले चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं, तो इसलिए हमारे लिए चैप्टर काफी आसान रहने वाला है, ठीक है। और Lakes क्या होते हैं, तालाब, या आप सभी लोगों को पता है। चलिए इसमें स्टार्ट करते हैं। क्या लिखा गया है कि lakes are amongst the most varied features of the earth surface, ठीक है। इनमें वेरिएशन जो है वो बहुत ज्यादा होता है। They occupy the hollows of the land surface in which water accumulates, ठीक है। यानी कि कोई अगर लैंड है, ठीक है, कोई अगर सतही लैंड है, जिसको हम कह सकते हैं कि अगर प्लेन लैंड है, उसमें मान लीजिए यहां पर, जैसे मान लीजिए लैंड है, इस लैंड में क्या होता है, यहां पर मान लीजिए बीच में गड्ढा हो जाता है ऐसे, ठीक, और इस गड्ढे में क्या होता है, पानी भर जाता है, तो this becomes your lake, ठीक। यही चीज यहां पर समझाई गई है कि ये क्या करते हैं, दे ऑक्यूपाई दी हॉलोज, यानी कि इस तरीके का जो गड्ढा वगैरह बनता है, जो हॉलो बनता है, वो ऑक्यूपाई करते हैं जहां पर पानी जो है वाटर एक्यूमुलेट करता है। ये वेरी करते हैं किसमें, साइज में, यानी कि कोई छोटे होते हैं, कोई बड़े होते हैं, इनका कोई डेफिनेट शेप भी नहीं है, ठीक है, अलग अलग शेप के अलग अलग Lakes होते हैं। डेप्थ यानी कि इनकी गहराई कितनी है, डेप्थ का मतलब है यहां पर जैसे मैंने दिखाया है, आप कह सकते हैं ये चीज, ठीक है, ये कि इनके जो नीचे का जो इनका बॉटम पोर्शन है वो सरफेस से कितना नीचे है, कितना डेप्थ पर है, कितनी गहराई पर है। एंड मोड ऑफ फॉर्मेशन यानी कि किस तरीके से बने हुए हैं, यानी कि हम लोगों ने अभी तक काफी सारे तरीके के Lakes की हम लोग बात कर चुके हैं, ठीक है ना। जैसे कि हम लोगों ने ग्लेशियर के फॉर्म में बात की थी कि ग्लेशियर में जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं बताऊं आपको, अभी आगे पढ़ेंगे भी इसको हम, हम लोगों ने सर्क लेक, टान लेक, कोरी लेक जो होता है उसके बारे में बात की है। उसके बाद हम लोगों ने जो है अपने कास्ट टोपोग्राफी में भी बात करी है, ठीक है, हमने जो अपने डेजर्ट लैंडफॉर्म्स है वहां पर भी बात करी है। तो Lakes बनने के जो मोड है, जो मोड ऑफ फॉर्मेशन है, वो भी काफी अलग अलग है, ठीक है। अब इनके साइज की अगर हम बात करें तो जो छोटे Lakes होते हैं they are no bigger than ponds और पूल्स, ठीक है, ये पॉन्ड्स और पूल्स के बराबर होते हैं। और जो बड़े होते हैं यानी कि जो लार्ज होते हैं वो इतने एक्सटेंसिव होते हैं that they merit the names of the seas, जैसे कि कैस्पियन सी, ठीक है। कैस्पियन सी आप समझ जाइए, Caspian Sea is a is not a sea, is a lake, ठीक है। इसका साइज इतना बड़ा है कि इसको कैस्पियन सी बोला गया है, अदरवाइज ये लेक है। इसकी लेंथ कितनी है? Six seven sixty miles, as much as three thousand two hundred fifteen feet, तीन हजार दो सौ पंद्रह फीट ये गहरा है। And with a total area of one lakh forty three thousand five hundred and fifty square miles, ये इसका एरिया है। तो देख सकते हैं कितना बड़ा है। और अगर इसको हम लैंड से कंपेयर करें तो जो पूरा का पूरा हमारा मलेशिया है, यानी कि जो मलेशियन देश है, उससे ये बड़ा है। कौन से लेक की हम बात कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, it's about the Caspian Sea, ठीक। इसके बाद Lakes जो है वो टेम्परेरी भी हो सकते हैं। अब टेम्परेरी कैसे होंगे, देखिए, filling up the small depressions of undulating ground after a heavy shower, ठीक है। मैंने आपको जैसे ऊपर दिखाया कि कैसे अगर कोई सरफेस है उस पर अगर कोई गड्ढा है, ठीक, उस गड्ढे में क्या है कि कभी मान लीजिए अगर बारिश होती है, हैवी शावर है, और हैवी शावर के बाद अगर वहां पर क्या होता है, पानी भर जाता है, तो वो भी एक लेक बन जाएगा, but it is a temporary lake, ठीक। But those which are deep, यानी कि जो ज्यादा गहरे हैं, and carry more water than could ever be evaporated, remain permanent. अब परमानेंट लेक किस तरीके से होंगे? पहली बात तो यह है कि ये गहरे होंगे क्योंकि इनमें ज्यादा पानी होगा तभी ये परमानेंट हो सकते हैं। और दूसरी चीज क्या है कि इनमें जो पानी आ रहा है, चाहे वो किसी भी फॉर्म से आ रहा है, प्रेसिपिटेशन से आ रहा है या किसी और सोर्स से आ रहा है, रिवर से आ रहा है, कहीं से भी आ रहा है, और जो पानी बाहर निकल रहा है, पानी बाहर किस तरीके से निकलेगा? इवेपोरेशन से, जो मेजर कॉज है, यानी कि वाष्पीकरण से। तो पानी जो लॉस हो रहा है थ्रू योर इवेपोरेशन वो कम है, और पानी जो आ रहा है वो ज्यादा है। तो इससे क्या होगा, ये लेक हमेशा बने रहेंगे, they are permanent lakes, ठीक। मोस्ट ऑफ द Lakes जो है they are fresh water lakes, ठीक है। फ्रेश वाटर Lakes का मतलब क्या है कि जिनमें पानी कहां से आ रहा है, नदियों से, एंड विद आउटफ्लोइंग स्ट्रीम्स, जैसे कि Lake Geneva, Lake Poyang, the Great Lakes of the North America. North America में जो ग्रेट Lakes हैं, Lake Huron, Lake Superior, Lake Erie, वो वाले, ठीक है। In the regions of low precipitation and intense evaporation where there are few rivers strong enough to reach the sea, streams drain into the lake forming a basin of inland drainage, ठीक है। यानी कि ऐसे रीजन में, ऐसे क्षेत्रों में जहां पर प्रेसिपिटेशन कम है, जहां पर बारिश क्या हो रही है, कम हो रही है, और इवेपोरेशन जो है, जो वाष्पीकरण है वो बहुत ज्यादा है, ठीक है।
और जहां पर हम कह सकते हैं कि नदियां काफी कम है कि वो समुद्र तक नहीं पहुंच पा रही हैं, तो वहां पर क्या होगा कि जो स्ट्रीम्स हैं, यानी कि जो इस तरीके की छोटी मोटी नदियां हैं, वो क्या करेंगी, वो एक लेक में ड्रेन कर जाएंगी और वो क्या बन जाएगा, एक इनलैंड ड्रेनेज। ठीक, अब because of the intense evaporation these lakes are saline. जैसे कि हम लोगों ने परसों के केस में जब हम लोग बात कर रहे थे डेजर्ट और एरिड लैंडफॉर्म्स के केस में, हमने वहीं पर एक केस या एक हम कह सकते हैं लेक डिस्कस किया था, दैट वाज योर प्लायाज। ठीक है, कि प्लायाज में क्या होता है, that is also known as a salt lake, कि उसमें क्या होता है कि जितना भी पानी होता है वो इवेपोरेट कर जाता है और साथ ही जो नीचे उसमें पानी में जो सॉल्ट होगा वो वहीं पर रह जाएगा। ठीक है, क्योंकि इवेपोरेट क्या चीज होती है, ये चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि पानी में अगर नमक घुला हुआ है, सॉल्ट घुला हुआ है, तो इवेपोरेट जब होगा वो सिर्फ और सिर्फ पानी होगा, सॉल्ट इवेपोरेट नहीं होगा। ठीक, तो इसीलिए क्या दिया गया है कि जहां पर इवेपोरेशन ज्यादा है, यानी कि इंटेंस इवेपोरेशन होगा, वहां पर Lakes क्या हो जाएंगे, द Lakes आर सेलाइन, क्योंकि पानी जो है वो इवेपोरेट कर जाएगा और बाकी जो नमक है वो पीछे रह जाएगा। ठीक है, और इसमें मैं आपको जनरली एक चीज और बताऊं कि अगर आप ऐसे कहीं पर भी समुद्र देखेंगे, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए समुद्र है या कोई लेक इस तरीके का है, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है डेड सी है या जो ये ग्रेट सॉल्ट लेक दिया हुआ है, आप अगर मैप में जाके, ठीक है, फिजिकल मैप अगर आप लें वर्ल्ड का और वहां पर जाके आप कोई भी इस तरीके के Lakes वगैरह या कोई भी इस तरीके की वाटर बॉडी देखें, और वहां पर अगर आप सबसे पहली चीज ये देखिएगा कि उस वाटर बॉडी में या उस लेक में कितनी नदियां आके ड्रेन कर रही हैं। ठीक, जितनी ज्यादा नदियां ड्रेन कर रही होंगी उतना वहां का जो पानी है वो फ्रेश वाटर होगा, यानी कि उतना पानी सेलाइन कम होगा। बस ये समझ के चलना है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट मैं आपको बता रहा हूं। कोई भी अगर आप वाटर बॉडी देखते हैं, इस तरीके की लेक वगैरह कोई भी देखते हैं, उसमें आप सबसे पहले ये देखिएगा या ये पता करिएगा कि उसमें कितनी रिवर्स आके ड्रेन कर रही हैं, क्योंकि जितनी ज्यादा रिवर आके ड्रेन करेंगी पानी उतना कम सेलाइन होगा, या हम कह सकते हैं उतना ज्यादा सॉल्ट उसमें कम होगा और उतना ही पानी जो है वो फ्रेश होगा, क्योंकि रिवर से जो है वो फ्रेश वाटर आता है। ठीक, तो अब यहां पर जैसे एग्जांपल के तौर पे दिया गया है डेड सी, ठीक है, डेड सी की जो सैलिनिटी है वो बहुत ज्यादा है, 250 पार्ट्स पर थाउजेंड। ठीक है, यानी कि आप समझिए कि एक लीटर अगर पानी है तो उसमें अगर आप 250 ग्राम नमक घोल दें उतना ज्यादा सेलाइन है वो। ठीक, और इसको आप जाके एक बार, मैं आपको ये टास्क देता हूं, आप लोग एक बार जाके मैप में देखिएगा डेड सी कहां पर है, और साथ ही ये देखिएगा या ये पता करिएगा इसमें इंटरनेट में कि इसमें कितनी रिवर्स ड्रेन करती है। इसमें आप देखेंगे कि बहुत कम या ना के बराबर जो है वो रिवर्स ड्रेन कर रही होंगी। ठीक है, इसके बाद आप एक और लेक देखिएगा, that is your Great Salt Lake of Utah in the USA. इसकी भी सैलिनिटी जो है वो बहुत ज्यादा है, 220 पार्ट्स पर थाउजेंड, यानी कि एक लीटर पानी में 220 ग्राम नमक घोलना है। ठीक, इसके बाद आप दूसरा देखिएगा, एक एग्जांपल मैं आपको और देता हूं, that is Black Sea. Black Sea देखिएगा, ब्लैक सी में बहुत सारी नदियां जो है वो पानी अपना ड्रेन कर रही है, इसीलिए उसकी जो सैलिनिटी है वो काफी कम है, ओनली 17 पार्ट्स पर थाउजेंड, यानी कि एक लीटर पानी में अगर आप 17 ग्राम नमक घोलेंगे तो उतनी सैलिनिटी है, यानी कि उसको ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि ये फ्रेश वाटर ही है, ठीक है। मतलब फ्रेश तो खैर नहीं है, फ्रेश तो 5 से कम होता है, लेकिन फिर भी ठीक है, इट्स टॉलरेबल, ठीक है। 250 ग्राम से तो 17 ग्राम कुछ भी नहीं है, है ना। तो इस चीज को आप एक बार नोट डाउन कीजिएगा, ये मैं आपको टास्क देता हूं कि डेड सी देखिएगा आप, जो ग्रेट सॉल्ट लेक है वो देखिएगा, और साथ ही कंपेयर कीजिएगा ब्लैक सी से। तो ब्लैक सी में आपको जो है नंबर ऑफ रिवर्स या जो नंबर ऑफ स्ट्रीम्स जो इसमें ड्रेन कर रही हैं वो काफी ज्यादा देखने को मिलेंगी, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे क्या दिया गया है, यहां पर यही चीज बताई गई है, that is the playas और salt lakes are a common feature of the deserts. ये हम लोग जो है लास्ट टू लास्ट लेक्चर में ही हम लोगों ने प्लायास के बारे में बात की थी कि किस तरीके से वहां पर प्लायास फॉर्म होते हैं और वहां से जब पानी इवेपोरेट करता है तो सॉल्ट पीछे रह जाता है, ठीक। इसके बाद आगे देखते हैं, It must be pointed out that lakes are only temporary features of the earth's crust. अब आप समझेंगे या आपको ये डाउट हो सकता है कि ऊपर तो हम कह रहे थे Lakes परमानेंट है, ये यहां पर लिखा गया कि Lakes टेम्परेरी है। अब देखिए इसका मतलब क्या है, ये अभी हम समझते हैं किस तरीके से टेम्परेरी और किस तरीके से परमानेंट है। They will eventually be eliminated by the double process of draining and silting up, ठीक। इनमें क्या होगा कि सिल्टेशन होगा, ठीक है, सिल्टेशन होगा मतलब इसमें सिल्ट इकट्ठा होते जाएंगे, तो ऑब्वियस सी बात है कि जैसे जैसे इसमें अगर मान लीजिए कहीं से भी रिवर्स आ रही हैं तो रिवर्स अपने साथ आपको पता है एल्यूवियम्स या सिल्ट जो है वो लेके आती हैं, तो पानी इसमें जाएगा तो पानी के साथ साथ सिल्ट भी जाएगा, और उस सिल्ट जाने की वजह से क्या होगा कि धीमे धीमे ये भर जाएंगे, ठीक है। और जहां पर बारिश वैसे ही कम है, ये तो हम लोग बात कर रहे थे जो परमानेंट है उनकी, मतलब जिनको हम लोग परमानेंट मान के चल रहे हैं उनकी, ठीक। और जिनको हम पहले से ही टेम्परेरी मान के चल रहे हैं वहां पर तो क्या है, वहां पर तो बारिश वैसे ही बहुत कम है, ठीक है। तो Lakes जो है वो कंप्लीटली ड्राई कर जाएंगे ड्राई सीजन में, वो सूख जाएंगे क्योंकि बारिश वैसे ही नहीं है, पानी होगा नहीं तो वो ड्राई कर जाएंगे, ठीक। In the hot deserts lakes disappear all together by the combined processes of evaporation, percolation and outflow, ठीक। पानी या तो क्या हो रहा है, अगर बहुत ज्यादा गर्मी है, जहां पर हम लोग बात कर रहे हैं बहुत ज्यादा गर्म जो डेजर्ट्स है, रेगिस्तान है, वहां पर क्या हो रहा है, इवेपोरेशन यानी कि पानी का क्या हो रहा है, वाष्पीकरण हो रहा है, परकोलेशन यानी कि पानी जो है वो नीचे भी चला जा रहा है मिट्टी में, मतलब, अ, सरफेस के अंदर, और तीसरी चीज है आउटफ्लो। आउटफ्लो का मतलब क्या है कि पानी वहां से बाहर भी जा रहा है। Though the process of lake elimination may not be completed within our span of life. अब यह समझना है कि हम जो बात कर रहे हैं परमानेंट की, वो हम अपनी लाइफ टाइम के हिसाब से बात कर रहे हैं कि हम जो है, कोई भी व्यक्ति है कितना जिएगा, 100 साल, 120 साल मैक्सिमम, ठीक है ना। तो हमारी लाइफ टाइम के दौरान ये Lakes खत्म नहीं होंगे, लेकिन अगर हम इनको जियोलॉजिकल टाइम के रिस्पेक्ट में बात करें, यानी कि जो मिलियंस ऑफ ईयर्स का होता है स्पैन, जियोलॉजिकल टाइम जो होता है उसके रिस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो ये टेम्परेरी है, ठीक।
इसको आपको ऐसे समझना है कि जैसे हम लोग कहते हैं कि पानी जो है वो क्या है, पानी एक तरीके से हम कहते हैं कि water is a natural resource, ये कभी खत्म नहीं होगा, ठीक है। लेकिन हम ये समझ के चल रहे हैं या ये हमें पता है कि खत्म नहीं होगा, कहने का मतलब ये है कि हो सकता है कि आपके और हमारे या मेरे रहते तक खत्म ना हो, लेकिन अगर हम इसको आगे जाके देखें तो फ्यूचर में ये कभी ना कभी तो खत्म होगा, ठीक है। तो इसी तरीके की बात यहां पर भी कही गई है कि Lakes को अगर हम मान के चले तो ये हमारे और आपके समय पे या मेरे समय में जो है वो खत्म नहीं होंगे, तो इसलिए हम अपनी लाइफ टाइम के हिसाब से या अपने लाइफ स्पैन के कंपैरिजन करते हुए हम कह सकते हैं कि दे आर परमानेंट Lakes. लेकिन अगर हम इसको पूरे के पूरे जियोलॉजिकल टाइम के हिसाब से, यानी कि पूरे के पूरे जो भौगोलिक समय है उसके हिसाब से अगर हम इसको बात करें, जियोलॉजिकल टाइम के हिसाब से हम बात करें, तो फिर ये खत्म जो है वो हो जाएंगे, ठीक है। इसीलिए बोला गया है कि दे आर टेम्परेरी फीचर्स, ये परमानेंट फीचर्स नहीं है, ठीक। ये तो हो गया इसका Introduction. इसके बाद हम लोग देखते हैं कि Lakes बनने की जो प्रोसेस की मैं बात कर रहा हूं कि अलग-अलग मोड्स ऑफ फॉर्मेशन है वो क्या है, ठीक। The formation and the origin of lakes. Following are the various ways in which lakes can be formed. बहुत सारे अलग-अलग तरीके हैं। Each of them is placed in a specific category, though in a specific cases lakes could have been formed by more than one single factor. ठीक है, अलग-अलग कैटेगरी में हालांकि रखा गया है, लेकिन कुछ केसेस ऐसे भी हो सकते हैं जिसमें एक से ज्यादा फैक्टर से भी लेक कोई बन रहा हो। ठीक है, देखते हैं फटाफट से क्या है। ये सारी चीजें हम लोगों को पता है, हम इसको जल्दी से पढ़ेंगे तो हमें बिल्कुल चीजें जो है वो समझ में आ जाएंगी। कहीं पर अगर कोई डिफिकल्टी होगी तो वो मैं आपको साथ-साथ बताते चलूंगा। ठीक है, सबसे पहला है lakes formed by earth movement, कि अर्थ के मूवमेंट होने से Lakes कैसे फॉर्म होंगे। सबसे पहला है टेक्टोनिक Lakes. टेक्टोनिक Lakes मतलब जो टेक्टोनिक एक्टिविटीज होगी उससे। अब यहां पर कुछ प्रोसेसेस के नाम दिए गए हैं, ये आप लोगों को पता है। One is your warping. Warping का मतलब क्या है, हम लोगों ने पढ़ा था। वार्पिंग का मतलब होता है कि जब हमारी अगर मान लीजिए कोई लेयर है, ठीक है, ये अगर हमारी प्लेन लेयर है अर्थ की मैं बात कर रहा हूं, ये अगर इस तरीके से हो जाए, ठीक है, या एक दूसरे के ऊपर आ जाए, जैसे हम लोगों ने एग्जांपल दिया था कि टेबल क्लॉथ अगर बिछा हुआ है उसको अगर आप खींच रहे हैं ऊपर से, तो जो इसमें एक तरीके की चीज बनती है बीच में, जब आप उसको थोड़ा सा अगर ऊपर को खींचे तो आप उसको देखेंगे तो वहां पर जो चीज होती है दैट इज वार्पिंग। ठीक है, उसके बाद सैगिंग है, सिमिलर प्रोसेस है, बेंडिंग है या फ्रैक्चरिंग है, जब वो टूट जाएगा तो उससे क्या है कि इस तरीके की जो टेक्टोनिक एक्टिविटीज होंगी इनसे क्या होगा, इनसे डिप्रेशंस फॉर्म होंगे, यानी कि गड्ढे फॉर्म होंगे। And such depressions give rise to lakes of immense sizes and depths, यानी कि बहुत बड़े साइज के और बहुत ज्यादा डेप्थ के, यानी कि गहराई के Lakes यहां पर बनेंगे। अब यहां पर एग्जांपल दिया गया है, they include Lake Titicaca occupying a huge depression in the Intermountain Plateau of the Andes. ठीक है, 12,500 फीट ऊपर है ये समुद्र सतह से, समुद्र के तल से। ये highest lake in the world है। ठीक, और इसके बाद एक दिया गया है that is your Caspian Sea, one lakh forty three thousand five 550 स्क्वायर माइल्स ये इसका एरिया है। ये है लार्जेस्ट लेक, ठीक है, almost 5 times larger than its nearest rival Lake Superior. Lake Superior एक नॉर्थ अमेरिका में लेक है, इसको आप जाके वहां पर देख सकते हैं मैप में। तो ये आपको यहां पर समझा दिया गया है कि लेक टिटिकाका जो है उसकी डेप्थ कितनी ज्यादा है, ठीक है, यानी कि इसको हाइट पर भी है और इंटरमॉन्ट प्लेट्यू है। इंटरमॉन्ट प्लेट्यू का मतलब क्या होता है, जो अगर प्लेट्यू बना हुआ है बीच में पहाड़ी, जो माउंटेन है, माउंटेन के बीच में जो पहाड़ी बनी हुई है उसको बोला जाता है इंटरमॉन्ट प्लेट्यू, यानी कि जो पठार बना हुआ है दो पहाड़ियों के बीच में, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें मैं आप लोगों को बहुत ज्यादा डिटेल में फिगर के साथ इसलिए नहीं दिखा रहा हूं क्योंकि ये चीजें हम पहले सारी की सारी पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो आप लोगों को बिल्कुल ही क्लियर आइडिया होगा अगर आप इस कोर्स को, इस बुक को मेरे साथ पहले चैप्टर से लेकर अभी तक बिल्कुल मतलब लेक्चर बाय लेक्चर अगर फॉलो कर रहे हैं तो ये सारी की सारी चीजें आपको समझने में बहुत आसान लगेंगी और आपको लगेगा कि ये मतलब ज्यादा इसमें टाइम खराब ना करते हुए आगे अगर जल्दी बढ़ लिया जाए तो वो ज्यादा बेटर है, ठीक है। मैं इसलिए आप लोगों से एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चीजों को मतलब इस चैप्टर को स्पेसिफिकली पढ़ने से पहले अभी तक के जितने भी 8 चैप्टर हम लोगों ने पढ़े हैं उसको एक बार आप जल्दी से पूरी की पूरी जो प्लेलिस्ट हमारी है वहां से आप पढ़ लीजिए। उसके बाद अगर इस चैप्टर में आप लोग पढ़ेंगे तो आपको ये चैप्टर बहुत ही ज्यादा आसान लगने वाला है, ठीक है। चलिए इसके बाद जो दूसरा टाइप है Earth Movement से ही, वो है रिफ्ट वैली Lakes, ठीक। अब रिफ्ट वैली Lakes क्या होता है, सबसे पहली चीज तो है बनता है फॉल्टिंग से। फॉल्टिंग का मतलब भी क्या है ये भी हमें पता है, ठीक है। A rift valley is formed by the sinking of land between two parallel faults, ठीक। देखिए यहां पर नीचे आपको फिगर में दिखाया भी गया है ये कि यहां पर जैसे मान लीजिए ये फॉल्ट हो गया, मतलब ये पूरा का पूरा पहले एक जैसे कलर एक साथ दिखाया हुआ है तो ये पूरा का पूरा पहले क्या होगा, ऐसा होगा, ठीक है ना। अब यहां पर फॉल्ट हुआ, फॉल्ट का मतलब होता है एक तरीके से क्रैकिंग। अब ये फॉल्ट हुआ तो ये बीच का पोर्शन क्या है, ये नीचे चला गया, ठीक है, या ये पोर्शन भी नीचे चला गया है, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, यहां पर गड्ढा बना। अब इस गड्ढा बनने में जो ट्रफ बना है इसमें पानी इकट्ठा हो जाएगा और पानी इकट्ठा होगा तो ये एक लेक बन जाएगा, सिंपल सी बात है। और इसके जो फीचर्स हैं वो किस तरीके के हैं, they are deep, narrow and elongated in character. Water collects in these troughs and their floors are often below sea level. ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि इनके जो फ्लोर है, यानी कि जो ये लेक का फ्लोर है, यानी कि जो ये वाला पोर्शन है, ये हो सकता है कि समुद्र तल से नीचे हो। बेस्ट नोन एग्जांपल आपको दिए गए हैं East African Rift Valley which runs through Zambia, Malawi, Tanzania, Kenya and Ethiopia and extends along the Red Sea to Israel and Jordan over a total distance of 3000 miles. ठीक, इसमें कौन कौन से Lakes हैं, ये Lakes के नाम यहां पर दिए गए हैं। Lakes Tanganyika 4500 फीट डीप, यानी कि वर्ल्ड का सबसे गहरा लेक है।
इसके बाद दिया गया है Malawi, Rudolf, Edward, Albert as well as the Dead Sea. Dead Sea जो है 1286 feet below the mean sea level है, यानी कि सबसे लोएस्ट लेक है, ठीक है। डेप्थ सबसे ज्यादा होना या डीपेस्ट लेक होना अलग चीज है और लोएस्ट होना अलग चीज है, ठीक है। इसका मैं थोड़ा सा आपको कंसेप्ट समझा देता हूं, आई होप कि आप लोगों को अगर डाउट हो सकता है कभी। देखिए अगर ये हमारा सी लेवल है, पहले मैं दो चीज आपको समझाता हूं। एक समझाना है मुझे आपको डीपेस्ट लेक क्या होता है और दूसरा मुझे आपको समझाना है कि लोएस्ट लेक क्या होता है, ठीक है ना। डीपेस्ट लेक का मतलब है, जैसे मान लीजिए ये कोई लेक है तो इस लेक का ये चीज कितनी है, ठीक है, this will tell you the depth of the lake, ठीक। डेप्थ मतलब ये चीज हो गई। अब बाकी इसका आसपास ये समुद्र लेवल से ऊपर है नीचे है उससे हमें मतलब नहीं है, ठीक है। डीपेस्ट का मतलब ये है कि ये वाला जो पोर्शन है ये कितना है, और लोएस्ट का मतलब ये है कि मान लीजिए ये हमारा सी लेवल है, ठीक, और जो हमारा लेक है वो सपोज कर लीजिए इस तरीके से है, ठीक है। अब इसकी जो सी लेवल से डेप्थ है, ये वाली जो चीज है, ये चीज ये जितना नीचे होगी उसको बोला जाएगा लोएस्ट। लोएस्ट का मतलब है कि ये जो सी लेवल से नीचे है, जो सी लेवल से नीचे का ये पोर्शन है ये कितना ज्यादा है, that is known as the lowest, ठीक। तो लोएस्ट और डीपेस्ट में अंतर क्या है मैंने आपको समझा दिया यहां पर, ठीक है। चलिए इसके बाद दूसरा देख लेते हैं। दूसरी कैटेगरी हमारी आ जाती है lakes formed by glaciation. Glaciation बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान, ग्लेशियर्स जो हमने देखे पिछले चैप्टर में, अभी हमारे पिछले के पिछले चैप्टर में, वहां पर क्या है, सर्क Lakes और टार्न्स हमने बात करी है, कोरी बनती है, सर्क बनती है, वहां पर से लेक बनता है, ठीक है। देख लेते हैं क्या है। A glacier on its way down the valley leaves behind circular hollows in the heads of the valley up in the mountains. Obvious सी बात है कि जब ग्लेशियर मूव करता है वैली से, घाटी से नीचे की तरफ को मूव करता है, तो जहां पर ग्लेशियर होता है ऊपर, वहां पर वो एक सर्कुलर हॉलो बना देता है, ठीक है, यानी कि एक सर्कुलर सा गड्ढा बन जाता है। और उसके बाद क्या होगा कि दे आर, इनका जो फीचर दिया गया या जो शेप दिया गया वो कैसा है, आर्म चेयर शेप्ड, सर्क्स और कोरीज इनको बोला जाता है। Their over deepened floors may be filled with water to become cirque lakes, ठीक है, कि इनका क्या है कि जो सरफेस है उस पर पानी भर सकता है और वो सर्क लेक या टान लेक जो है वो बन सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया है red tarn in the English Lake District and those that occupy glacial troughs are long and deep and are termed as ribbon lake, जैसे कि Lakes अल्सवाटर, ठीक। ग्लेशियल ट्रफ्स क्या होता है ये भी हमने आपको बताया, यू शेप ग्लेशियल ट्रफ्स वगैरह जो होता है, ठीक है ना। चलिए इसके बाद इसी में है एक अगला, हमने कैटल एंड नॉब टोपोग्राफी के बारे में बात की थी, तो वहीं पर हमने आपको बताया था कि जो डिप्रेशंस होते हैं दे आर केटल्स, ठीक। These are depressions in the, कहां पर डिप्रेशन है देखिए, these are Depressions in the outwash plain, ये आउटवॉश प्लेन में है जहां पर हमने बात करी है टर्मिनल मोरेन्स हमारे बनते हैं उसके आगे, ठीक है, टर्मिनल मोरेन्स के आगे जो आउटवॉश प्लेन बनता है वहां पर, and it is left by the melting of masses of stagnant ice. ठीक, जब स्टेगनेंट आइस होती है मतलब जब आइस का मूवमेंट खत्म हो चुका है, जब वहां पर वो रुक चुकी है, ठीक है, तो वहां पर जब मेल्ट करेगी आइस तो वहां पर जो लेक बनेगा that is known as your kettle lake. और हमने एक बात की थी, बहुत डिटेल में हम लोगों ने सारी की सारी चीजें पढ़ी हुई है, केटल एंड नॉब टोपोग्राफी, ठीक है, कि जहां पर डिप्रेशन होता है वो केटल होता है, जहां पर हमारा थोड़ा सा उठा हुआ पोर्शन होता है, माउंट से होते हैं, ठीक है, यानी कि थोड़ा सा टीले से होते हैं, they are known as your knobs. ठीक, ये इरेगुलर होते हैं because of the uneven morainic surface and are never of any great size और डेप्थ। ठीक, यानी कि इनका जो इरेगुलर शेप है, और दूसरी बात यह है कि ये बहुत ज्यादा बड़े भी नहीं होते और बहुत ज्यादा गहरे भी नहीं होते। एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया है the meres of Shropshire in England and the kettle lakes of Orkney in Scotland. ठीक, इसके बाद अगला है रॉक हॉलो Lakes. अब ये क्या है देखिए, these are formed by ice scouring when valley glaciers और ice sheets scoop out hollows on the surface. ठीक, अब ये बात हो रही है वैली ग्लेशियर्स की, यानी कि जब ग्लेशियर जो है वैली में, घाटी में मूव कर रहा है। अब घाटी में जब वो मूव कर रहा है तो हमें पता है कि वो अपने साथ क्या करेगा कि कुछ सरफेस में से वो क्या करता है, जो हमने बात करी है इरोजनल करेगा थोड़ा बहुत, ठीक है, और वहां से क्या होगा, वो सरफेस को हॉलो करता चलेगा और उस सरफेस हॉलो में इस तरीके का जो है पानी वगैरह बनेगा तो वहां पर फिर से लेक जमा हो जाएगा, यानी कि लेक बन जाएगा। ठीक, such lakes of glacial origin are abundant in Finland. Finland में बहुत ज्यादा इस तरीके के lakes. Indeed the Finns called their country Suomi. Finns का मतलब है फिनलैंड के लोग, ठीक है, वो अपने देश को क्या बुलाते हैं, सुओमी। सुओमी का मतलब है लैंड ऑफ Lakes. ठीक, it is said that there are over 35,000 glacial lakes in Finland. Finland में बहुत ज्यादा जो है ग्लेशियल Lakes है, 35,000 से ज्यादा। ठीक, ये तो हो गए तीन प्रकार के ग्लेशिएशन से। चौथा क्या है, that is your lakes due to morainic damming of valleys. अब मोरेनिक डैमिंग का मतलब क्या है, मोरेन्स क्या होता है, पहली बात मोरेन्स हमने बात करी है, जो ग्लेशियर्स अपने साथ छोटे मोटे पत्थर लेके आते हैं, रॉक्स डेब्रिस वगैरह लेके आते हैं, और जिनको वो अपने रास्ते भर क्या करते हैं, डिपॉजिट करते हुए चलते हैं, उनको बोला जाता है मोरेन्स। ठीक है, टर्मिनल मोरेन्स, लेटरल मोरेन्स और हमारे जो मीडियल मोरेन्स, इस तरीके के मोरेन्स हम लोगों ने पढ़े हैं। ठीक है, तो valley glaciers often deposit morainic debris across a valley so that lakes are formed when water accumulates behind the barrier. अब मान लीजिए मोरेन्स जो है, अब मोरेन्स तो क्या है, डिपोजिशन है, मान लीजिए वैली में जब ये इस तरीके के ग्लेशियर्स मूव कर रहे हैं और ये अपने साथ साथ मोरेन्स को, छोटे छोटे पत्थर्स को या इस तरीके की जो डेब्रिस है उसको डिपॉजिट करते चल रहे हैं, और मान लीजिए कभी वहां पर क्या होता है कि कुछ इस तरीके का बैरियर सा बन जाता है। बैरियर सा मतलब क्या है कि पानी उसको फ्लो नहीं कर पाता, या एक तरीके से आप कह सकते हैं कि डैम सा बन जाता है। डैम आप लोगों को पता है, डैम का यूज क्या होता है। डैम में हम किसी भी नदी का पानी रोकते हैं, उसका फिर पर्पस अलग होता है, मतलब एग्रीकल्चरल सॉरी जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन है, मेन जो हमारे वहां डैम्स होते हैं they are all hydro electric power projects के जो डैम होते हैं वो, ठीक है ना। या फिर कभी कभी ऐसा होता है कि वाटर चैनल के पानी को कंट्रोल करने के लिए भी डैम्स वगैरह बनाए जाते हैं, चेक डैम्स वगैरह जिनको बोलते हैं। तो डैम्स का बेसिकली पर्पस क्या होता है कि पानी को रोकने के लिए। अब यहां पर जो ये मोरेन्स है ये कभी इस तरीके का बाधा उत्पन्न कर सकते हैं पानी के फ्लो में, या आप कह सकते हैं एक ऑब्स्ट्रक्शंस या एक रेस्ट्रिक्शंस पैदा कर सकते हैं। तो वहां पर इसकी वजह से जो पानी इकट्ठा हो जाएगा, वहां से जो लेक बनेगा that will be this kind of lake, ठीक है। मोरेनिक डैमिंग से जो लेक बनेगा वैली में। तो both lateral and terminal moraines are capable of damming valleys. ये ध्यान रखना है कि लेटरल मोरेन्स जो है और टर्मिनल मोरेन्स जो है, इन दोनों से ही Lakes बन सकते हैं, ठीक, या इन दोनों से ही हम कह सकते हैं कि वैलीज में डैम्स बन सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया है lake Windermere of the Lake District England, ठीक। मतलब यहां पर हम लोगों ने ये ग्लेशिएशन से जो है वो चार प्रकार के Lakes देख लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें एक और पांचवा प्रकार का भी दिया गया है, that is your lakes due to the deposition of the glacial drifts. अब जब ग्लेशियल ड्रिफ्ट्स के जो पार्टिकल्स हैं, जो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, जब वो डिपॉजिट हो रहे हैं तब क्या होगा? In glaciated lowlands with a predominant drumlin landscape, जहां पर ड्रमलिन है वहां पर क्या है कि जहां पर ड्रेनेज पुअर है, देयर आर इंटरवीनिंग डिप्रेशंस, बीच बीच में डिप्रेशंस होते हैं, गड्ढे होते हैं। These depressions are often waterlogged, forming small lakes like those of the country down in Northern Ireland. ठीक है, ध्यान आपको यह रखना है कि यहां पर जो Lakes बनेंगे वो काफी छोटे होते हैं, ज्यादा बड़े लेक नहीं है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ यहां पर कुछ इंटरवीनिंग डिप्रेशंस है, यानी कि कोई बहुत बड़े इस तरीके से गड्ढे वगैरह नहीं है। ठीक, ये बात आप समझ गए। चलिए इसके बाद अगला देख लेते हैं, that is your lakes formed by volcanic activity. अब Volcanic Activity से भी किस तरीके की चीजें होती है हमें पता है, और यहां पर जो हम स्पेसिफिकली वॉल्केनोज की बात करने वाले हैं वो है कैल्डेरा। कैल्डेरा वॉल्केनोज के बारे में हम लोगों ने बात की थी, I think chapter number third है वो, जिसमें हम लोगों ने वॉल्केनिज्म एंड अर्थक्वेक्स के बारे में बात की है। जाके उसको एक बार आप पढ़िएगा अगर आपने नहीं पढ़ा है तो, और अगर आप पढ़ के आए हैं यहां पर तो बहुत ही आसानी से आप इस चीज को भी समझ लेंगे। ठीक है, देखिए क्या है, during a volcanic explosion the top of the cone may be blown off leaving behind a natural hollow called a crater. ठीक, ऐसा हो सकता है कि जब वॉल्केनो एक्सप्लोजन हुआ है तो जो कोन का टॉप है वो पूरा का पूरा कोन का टॉप, मान लीजिए जैसे यहां पर अगर हम बात करें, ये इस तरीके से कोन होगा पूरा का पूरा, ठीक है, जहां से छोटा सा वेंट होगा जिससे वॉल्केनिक जो इरप्शन है वो हो रहा है, ठीक है, ये पूरा का पूरा इस तरीके से बंद होगा मान लीजिए। अब कुछ टाइम के बाद क्या होता है, मान लीजिए ये जो पूरा का पूरा कोन है ऊपर से ये ब्लो ऑफ हो गया, यानी कि उड़ गया, ठीक है, ये धमाके से उड़ गया। अब ये जब उड़ गया तो इस तरीके का सरफेस आपको फिर देखने को मिलेगा, ठीक।
ये एक तरीका क्या है, दिस इज अ क्रेटर। अब क्रेटर में भी क्या है कि ये जो साइड का पोर्शन है ये हो सकता है कि ये गिर जाए, ठीक है, ये सबसाइड कर जाए, ये गिर जाए, तो इससे क्या होगा कि ये थोड़ा सा और बड़े हो जाएंगे, और बड़े हो जाएंगे तो ये क्या बन जाएंगे, दे फॉर्म अ कैल्डेरा, ठीक। These depressions are normally dry, ये जो डिप्रेशंस होते हैं ये ड्राई होते हैं, बाउंडेड बाय स्टीप क्लिफ्स, यानी कि इस तरीके की जो चट्टान वगैरह आपको यहां पर दिख रही है जिसका स्लोप काफी ज्यादा है, स्टीप होगी, एंड रफली सर्कुलर इन शेप, और रफली ये सर्कुलर ही होगी, ठीक। अब जब वॉल्केनोज की कंडीशन क्या होगी, जब तक इसमें से एक्टिव वॉल्केनो है तब तक तो ठीक है, लावा निकल रहा है बाहर। अब जब ये डॉर्मेंट मोड में आ जाएगी या फिर एक्सटिंक्ट हो जाएगी वॉल्केनो, तब यहां पर क्या होगा कि इसके ऊपर जब बारिश का पानी आएगा इनटू द क्रेटर और caldera which has no superficial outlet and forms a crater और कैल्डेरा लेक। अब इसके ऊपर अगर पानी गिरेगा, आप समझ सकते हैं यहां पर दिख रहा है, अगर इसके ऊपर बारिश होगी, ठीक है, पानी आएगा तो पानी यहीं पर इकट्ठा होगा, इसमें से और कोई आउटलेट तो है नहीं जहां से पानी बाहर निकलेगा, ठीक है, तो यहां पर क्या बन जाएगा, क्रेटर या फिर caldera lake. The outstanding ones are the crater lake in Oregon USA which in fact occupies a caldera, ठीक, Lake Toba in the northern Sumatra and Lake Avernus near Naples, ठीक है। यूएस में आपको बता दिया ओरेगन यूएस में, सुमात्रा आपको पता है इंडोनेशिया में, और नेपल्स आपको पता है इन इटली, ठीक है। नेपल्स में हम लोगों ने माउंट वेसुवियस के बारे में बात किया था जहां पर, ठीक है ना। चलिए आगे देख लेते हैं, इसी में एक और है, that is lava blocked lakes. अब ये बात आप फिर से समझ सकते हैं, जैसे कि हम लोगों ने मोराइनिक डैमिंग की बात की थी, उसी तरीके से यहां पर जो डैम्स वगैरह बन रहे हैं वो कौन बना रहा है, लावा बना रहा है। कैसे, देखिए, in volcanic region a stream of lava may flow across a valley, become solidified and thus dam the river forming a lake, ठीक। किसी घाटी में, किसी वैली में जो है लावा फ्लो कर रहा है, और ऐसा हो सकता है वो कि वो किसी नदी के पास जाके क्या करे, सॉलिडिफाई हो जाए, जम जाए, और जब वो जमता है तो हो सकता है कि वो किसी नदी को क्या कर दे, डैम कर दे। नदी तो बह रही थी, नदी में उसने एक तरीके से डैम बना दिया, तो वहां पर क्या होगा कि लेक बन जाएगा। Example, a lava flow blocks the Jordan Valley forming a Sea of Galilee which is an inland lake rather elongated in shape, ठीक है। थोड़ा सा लंबा है क्योंकि नदी के ऊपर बना हुआ है, लेकिन ये एक इनलैंड लेक है और बना हुआ कहां पर है, जॉर्डन वैली में, ठीक। इसके बाद अगला है lakes due to subsidence of a volcanic land surface. Subsidence का मतलब होता है धंसना, ठीक। देखिए, the crust of a lava hollow lava flow may collapse, the subsidence leaves behind a wide and shallow depression in which a lake may form, जैसे कि मेवाइटन ऑफ आइसलैंड। इसमें क्या है कि कोई लावा फ्लो है, लावा फ्लो हॉलो है, ठीक, वो कोलैप्स कर जाता है, कोलैप्स कर जाता है मतलब वो धंस जाता है। तो जब वो धसेगा, जब सबसाइड करेगा, तो उसमें क्या होगा कि वो एक वाइड और शैलो डिप्रेशन, वाइड मतलब चौड़ा और शैलो मतलब कि बहुत ज्यादा गहरा नहीं होगा, बहुत ज्यादा डीप नहीं होगा, इस तरीके का डिप्रेशन बनेगा, तो वहां पर एक लेक फॉर्म हो सकता है, ठीक है, उसको बोला जाएगा इस तरीके से जो बना है, मतलब ये जो subsidence of the volcanic land surface से लेक बना है, that is your Mývatn of आइसलैंड। ठीक, इसके बाद अगला एक में हम एक और देख लेते हैं, बाकी हम इसको अगले लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। Lakes formed by erosion. Erosion से कैसे लेक बनता है? हमने जो अपना पिछला चैप्टर था चौक और लैंडफॉर्म, जो चौक एंड लाइमस्टोन लैंडफॉर्म्स के बारे में था, वहां पर हम लोगों ने कास्ट टोपोग्राफी की बात की थी। वहां पर बनते हैं कास्ट Lakes. कैसे बनते हैं, वहां पर कौन सा एक्शन होता है, ये हमने कल ही बात की थी। सॉल्यूशन एक्शन होता है या फिर सॉल्वेंट एक्शन होता है of rain water on limestone carves out solution hollows. ये हमें पता है कि जब रेन वाटर का एक्शन होता है लाइमस्टोन के ऊपर, जब उनका सॉल्यूशन बनता है तो वहां पर हॉलोज बनते हैं। When these become clogged with debris, lakes may form in them. ठीक, अब जब ये हॉलो बन रहे हैं और हो सकता है कि इनमें डेब्रिस इकट्ठा हो जाए, ठीक, यानी कि मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि ये मतलब बढ़ रहे हैं, जैसे जैसे पानी इनमें आता जाएगा लाइमस्टोन में तो लाइमस्टोन घुलता जाएगा, सॉल्यूशन होता जाएगा और वो जो इस तरीके के हॉलोज हैं ये बड़े होते जाएंगे। जैसे हम लोगों ने बात की थी about the swallow, swallow holes, sink holes, उवालास बनते हैं, डोलाइंस बनते हैं, ये बात हमने की थी। ठीक है, तो ऐसा हो सकता है कि कभी अगर ये डेब्रिस से, डेब्रिस से ये क्लॉग्ड हो जाए, क्लॉग्ड होने का मतलब है जाम हो जाए, तो वहां पर क्या होगा कि उनमें लेक फॉर्म हो सकते हैं। The collapse of limestone roofs of underground caverns may result in the exposure of long narrow lakes that were once underground. अब हमने कल एक और बात की थी कि जब पानी अंदर जा रहा है, इस तरीके के जो स्वेलो होल्स वगैरह से पानी या सिंक होल से पानी अंदर जा रहा है, तो वो अंडरग्राउंड स्ट्रीम के उसमें फॉर्म कर रहा है, अंडरग्राउंड स्ट्रीम बन रही है। अंडरग्राउंड स्ट्रीम में जहां जहां पर भी लाइमस्टोन है वो लाइमस्टोन का सॉल्यूशन होता जा रहा है और वहां पर क्या बन रही थी, केव्स या केवन्स। केवन्स मतलब छोटी Lakes वगैरह, केव्स वगैरह होती है, और वहां पर इस तरीके का Lakes वगैरह जो है वो फॉर्म हो सकता है। ठीक, जहां पर हम लोगों ने, आपको याद होगा, स्टेलेक्टाइट, स्टेलेगमाइट वगैरह की बात की थी। ठीक है, तो वहां पर इस तरीके का Lakes वगैरह बन सकते हैं। और कभी ऐसा हो सकता है कि जो अंडरग्राउंड केवन्स है उसकी जो लाइमस्टोन की छत है वो कोलैप्स कर जाए, क्योंकि लाइमस्टोन की है तो वो कोलैप्स कर ही सकती है, कभी पानी अगर उसमें पड़ेगा तो वो घुल जाएगा, है ना। अगर वो कोलैप्स कर गई तो उससे क्या होगा कि इस तरीके का जो लॉन्ग और नैरो लेक था, यानी कि लंबा लेक था और अंदर जो नैरो था, नैरो क्यों था, क्योंकि अंदर वो एज अ अंडरग्राउंड स्ट्रीम बह रहा है, तो वहां पर वो लेक बना हुआ है। ठीक, अब वो क्या होगा, वो एक्सपोज हो जाएगा सरफेस में, क्योंकि पहले वो ढका हुआ था जो केवंस की छत थी उससे, अब वो छत जो है हट गई, हट के आ गई, वो तो सबसाइड करके एक तरीके से कह सकते हैं, या कोलैप्स कर गई, तो उसकी वजह से वो एक्सपोज हो गया। ठीक है, और कभी ये जो इस तरीके के Lakes थे वो अंडरग्राउंड हुआ करते थे, आज वो सरफेस पर दिखने लगे हैं। एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर दिया गया है लेक डी चाइलॉक्सिन इन दी जूरा माउंटेन्स। इसके बाद हमने कल इसी में एक चीज की और बात की थी, जो लार्ज डिप्रेशन जिनको बोला जाता है poljes, poljes which normally do not have surface outlets, इनका कोई सरफेस आउटलेट नहीं होता।
May contain lakes, इनमें भी Lakes बन सकते हैं। During wet periods these may cover most of the polje floor but they shrink during dry periods due to seepage. ठीक है, कोई आउटफ्लो नहीं है। और जनरली क्या हो रहा है, जिस समय बारिश है यानी कि जिस समय वेट सीजन है तो वहां पर क्या है कि उनके फ्लोर में पानी भर जाएगा तो Lakes बन जाएगा। और जिस समय ड्राई पीरियड होगा उस समय ये थोड़ा सा सिकुड़ सकते हैं, क्योंकि क्या होगा कि पानी जो है वो थोड़ा सा सीपेज कर जाएगा या फिर आप कह सकते हैं कि सरफेस में परकोलेट कर जाएगा, तो इसलिए थोड़ा बहुत इनका जो साइज है वो छोटा हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया है लेक स्कुटारी इन यूगोस्लाविया। ठीक, solution is important in other rocks such as rock salt. ठीक है, जो रॉक सॉल्ट होते हैं उसमें भी सॉल्यूशन इंपॉर्टेंट है। वहां पर क्या है कि जो लोकल सब्सिडेंस हो रहा है may occur when the underground underlying beds of rock salt are generally removed in solution. ठीक है, कि लोकल सब्सिडेंस का मतलब क्या है कि ऊपर की जो सरफेस है वो धस रही है, और वो कैसे धसेगी, जब उसके नीचे जो सरफेस, उस सरफेस के नीचे जो रॉक है वो सॉल्यूशन से घुल जाए। तो वही चीज यहां पर बताई गई है कि जब underlying beds of rock salt जो है वो अगर ग्रेजुअली रिमूव हो गए सॉल्यूशन से तो ऊपर क्या होगा, लोकल सब्सिडेंस होगी, यानी कि वो एरिया धस जाएगा। तो many of the mares of Cheshire England were probably caused by this and are also the result of salt mining operations. तो इस तरीके की चीजें सॉल्ट माइनिंग ऑपरेशंस से या फिर इस तरीके का जो रॉक सॉल्ट का सॉल्यूशन हुआ है वहां से भी इस तरीके के Lakes वगैरह बन सकते हैं। ठीक, इसके बाद हम लोगों ने एक लेक की बात की थी इन द डेजर्ट लैंडफॉर्म्स, वो यही है, that is your wind deflated lakes. ये क्या है, the deflating action of winds in deserts create hollows. हम लोगों ने बात की थी कि किस तरीके से जो विंड है वो अपने साथ छोटे जितने पार्टिकल्स होते हैं, क्योंकि ज्यादा बड़े पार्टिकल को तो अपने साथ विंड नहीं ले जा सकती, जो छोटे पार्टिकल्स होते हैं उनको अपने साथ उठा के ले जाती है। हमने बात करी थी एडी फॉर्मेशन होता है एक, ठीक है ना, एडीज फॉर्मेशन होता है। मैंने आपको बताया था कि भंवर की तरह से किस तरीके से वो ऐसे ऐसे घूमते हुए उसको ऊपर को ले जाती है अपने साथ विंड। तो वहां पर क्या होगा कि गड्ढे सा बन जाएगा, और वो गड्ढा जो बनेगा वो इतना बन सकता है कि हो सकता है कि वो ग्राउंड वाटर का जो लेवल है, या हम लोगों ने बात की थी जो वाटर टेबल है वहां तक पहुंच जाए और वहां से फिर पानी जो है वो बाहर आ जाए। ठीक, और हमने यहां पर एक तरीके की बात की थी जो अब मैंने आपको नाम बताया था, दैट वाज योर ओएसिस, कि ओएसिस वगैरह यहां पर बन जाते हैं और उसके चारों तरफ फिर क्या होता है, थोड़ा सा खेती बाड़ी हो जाती है, वहां पर लोग थोड़ा सा रहना शुरू कर देते हैं, दैट इज योर ओएसिस। और वो कैसे बनता है वो मैंने आपको बताया था कि डिफ्लेशन से जब गड्ढा बनता है और वो गड्ढा इतना गहरा हो सकता है कि वो वाटर टेबल तक पहुंच जाए और वहां पर पानी फिर बाहर आ जाए। ठीक, इसके बाद हमने बात की थी एक्सेसिव इवेपोरेशन अगर होता है तो, एक्सेसिव इवेपोरेशन अगर होगा तो वहां पर क्या बनेगा, सॉल्ट लेक या फिर प्लायास, जहां पर क्या होगा कि पानी में क्या है, नमक है, तो पानी तो इवेपोरेट कर जाएगा, वाष्पीकरण बन के उड़ जाएगा और जो नमक है वो वहीं पर रह जाएगा, तो वो बन जाएगा सॉल्ट लेक। तो these are found in the Qattara depression in Egypt and the great basin of Utah in USA. ठीक है, तो यहां पर हमने चार तरीके से कैसे कैसे हमारे Lakes फॉर्मेशन हो सकते हैं उनके बारे में बात कर ली है। बाकी हमारे इसमें दो तरीके और दिए गए हैं, उसको लेकर हम लोग इस चैप्टर को आगे बढ़ेंगे कल के लेक्चर में, और मोस्ट प्रोबेबली कल हम इस चैप्टर को जो है कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, चलिए तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is ookul GS UPSC discussion forum, इसको ज्वाइन करके आप वहां पर अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस पूरे के पूरे वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल रहे हैं। साथ ही साथ चैप्टर वाइज नोट्स और क्विजेस भी हम लोग वहां पर बहुत जल्द अपडेट कर देंगे। वीडियोस के थ्रू आप लोग कंसेप्ट पढ़ सकते हैं, आप लोग चीजें सीख सकते हैं, नोट्स के थ्रू आप लोग क्विकली रिवाइज कर सकते हैं और क्विजेस के थ्रू आप लोग अपनी प्रिपरेशन को, अपनी तैयारी को असेस कर सकते हैं। कोर्स परचेस करने संबंधी अगर आप कोई टेक्निकल क्वेरी फेस करते हैं तो आप हमसे इस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. बाकी अगर आप हमसे कोई भी और बात शेयर करना चाहें, कुछ भी पूछना चाहें या कुछ भी बताना चाहें, तो उसके लिए आप हमारी ओकुल हेल्प डेस्क की जो ईमेल आईडी है उसका यूज कर सकते हैं, that is support at the rate ookul dot C O. बाकी हमसे ज्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, लिंक्डइन पे और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।
Thanks for watching till the end. आप हमारे अदर कोर्सेज को इन प्लेलिस्ट्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।